Hello friends, welcome to my YouTube channel. आइए अब हम नॉवल का पार्ट नंबर सेवनटीन स्टार्ट करते हैं। पकड़ो अपना झंझना अपने पास, मेरा तो सर दर्द हो रहा है। गुस्से से उसने लैपटॉप साइड पर फेंका, जिस पर आहा ने अपना सर नफ़ी में हिलाया। माहिर लाला, आप यहाँ पर काम करने आए हैं। मैं इस वक्त यहाँ का बॉस हूँ, कोई मुझे काम नहीं दे सकता। उसने रोब से कहते हुए कुर्सी से टेक लगा ली। ये कौन कहता है कि बॉस काम नहीं करता? सीधे तरीके से काम करें, वरना चाचा साईं से आपकी शिकायत करूँगा। धमकी दे रहा है बेटा? जी। उसने अपने दांतों की नुमाइश भरपूर नुमाइश की। मैं घर जा रहा हूँ, मुझे अपनी बीवी के पास जाना है। उसने अपनी जगह से उठते हुए टेबल पर रखी हुई गाड़ी की चाबियाँ उठाई, जब आहा ने उसे दोबारा बिठा दिया। शराफत से बैठे रहे, घर ही जाना है फ़िलहाल। आप तब तक नहीं जा सकते जब तक आपके जाने का टाइम नहीं हो जाता। बास कभी भी जा सकता है। आप अभी सिर्फ बास की कुर्सी पर बैठे हैं। चाचा साईं का हुक्म था आपको टाइम से पहले जाने ना दूँ, और अगर आपके तो उनसे शिकायत कर दूंगा। उसके कहने पर माहिर ने गुस्से से गाड़ी की चाबियां फेंकी। यहाँ बैठकर काम करना इस वक्त उसे दुनिया का सबसे बोरिंग काम लग रहा था और वो बस यही सोच रहा था कि साहिर ये काम कैसे करता होगा। उसे अपने बाहों में उठाए वह रूम में दाखिल हुआ था। माहिम को बेड पर लटका कर उसने खिड़कियों पर पड़े पर्दे हटाए और उसके बैग में से कपड़े निकाल कर लाइट ऑफ कर दी। बारिश की वजह से वह पूरी भीग चुकी थी। सर्दी तो उसे पहले ही लग रही थी ऐसी, मगर साहिर उसके कपड़े चेंज नहीं करवाता तो यकीनन उसने बीमार पड़ जाना था। उसके कपड़े चेंज कराकर उसने लाइट ऑन की और खुद अपने भीगे कपड़े बदलने चला गया। चेंज करके उसने अपनी आस्तीनें फोल्ड की और उसके करीब बैठ गया। उसके गाल पर साहिर की उंगलियों के निशान छुपे हुए थे। टावल गिल्ला करके साहिर ने उसका चेहरा और हाथ पाँव अच्छे से साफ किए। उसके बाद नरमी से उसके होंठ के करीब जहाँ पर ट्यूब लगाई। अब ध्यान उसे घुटने की तरफ जा रहा था जहाँ से उसने फटी हुई जीन्स में जख्म देखा था। उसने माहिम का ट्राउज़र घुटनों तक ऊपर किया। साहिर ने नज़र उठा उसको देखा, उसके घुटने पर ट्यूब लगाने लगा। दिल था जो तेज़ तेज़ धड़क रहा था। उसने आज माहिम पर हाथ उठाया जिसका उससे कोई अफसोस नहीं था। उसका ये सोचकर दिमाग फटे जा रहा था कि अगर वह वक्त पर नहीं पहुंचता तो क्या हो जाता। वह वसी से वादा करके आया था कि उसका ख्याल रखेगा। क्या जवाब देता उसे? सबसे बढ़कर तो क्या कहता कि उसकी हिफाजत भी नहीं कर पाया था। छोड़े मुझे। मसलसल अपने चेहरे पर उसके लब महसूस करके नूर ने गुस्से से अपने चेहरे का रुख फेर लिया। जब से वो यहाँ पर आए थे तब से वह बस उस के साथ ही कमरे में बांधी, जिस पर अब उसे काफ़ी तप चढ़ चुके थे। उसे बाहर जाना था घूमने के लिए, लेकिन उस सीरम का प्यार था जो ख़त्म नहीं हो रहा था। क्या है, मेरे बेबी को गुस्सा आ रहा है? उसके गुस्से पर मुस्कुराते हुए उस सीरम ने उसका चेहरा फिर जानम किया, जिस पर उसका फूला हुआ मुंह मजीद फूल गया। अलबत्ता अलबत्ता नजरें झुकी हुई थी। अच्छा, तुम्हें बाहर जाना है? हाँ, कल लेकर जाऊंगा। ठीक है, लेकिन अभी मुझे छोड़ें। नहीं छोड़ूंगा। उसीरम छोड़ें। उसने एक नज़र उठाकर उसको देखा और नज़रें दोबारा झुका ली। उसकी इतनी गुर्बत पर इस वक्त नूर के लिए उसे नज़रें मिलाना मुहाल था। नहीं छोड़ूं तो?
छोड़े मुझे, ये मेरा हुक्म है, उसने हुक्मिया अंदाज में कहा। तुम मुझे हुक्म दे रही हो नूर? हाँ दे रही हूँ। हाँ एक तुम ही तो हो जो मुझे हुक्म दे सकती हो। उसने नूर की छोटी सी नाक पर अपने लब रखे। हैरत की बात ही तो थी, उसी रहमान ने जिस जिसने आज तक हर किसी को सिर्फ हुक्म दिया था, आज पहली बार उसे कोई हुक्म दे रहा था, वो भी एक छोटी सी लड़की। उसने अपनी आंखें खोली और छत पर नज़र पड़ते हुए जल्दी से उठी और उठते ही नज़र सामने सोफे पर बैठे साहिर पर गई जो इत्मीनान से उसे देख रहा था। उसे देखते ही माहिम को उसका मारा गया थप्पड़ याद आया। बेएहतियात उसके हाथ अपने गाल पर रखा और नज़रें झुका ली। जब नज़र अपने लिबास पास गई, ये सोच कर दिल की कैफियत अजीब हो गई थी कि उसका लिबास किसी ने तब्दील किया होगा। मज़ा आया तुम्हें? मेरे ख्याल से आज के लिए इतना घूमना काफ़ी है, उसने तंजिया अंदाज में कहा। मेरे कपड़े क्यों चेंज किए? साहिर का सवाल नज़रअंदाज करके उसने नज़रें झुकाए हुए कहा, तुम होटल से बाहर क्यों निकली थी? मेरे कपड़े क्यों चेंज किए? नज़ारे देखने का दिल चाह रहा था। साहिर के चलाने पर जहाँ वो सहमी, वहीं पर उसकी बात का मतलब समझकर अच्छी खासी सुर्ख भी हो चुके थे। माहिम ने अपनी सियाह भीगी नज़रें उठाकर उसको देखा और दोबारा नज़रें झुका ली। कुछ और समझ ना आया तो वहीं पर बैठे बैठे रोना शुरू कर दिया और उसके रोने से साहिर के अंदाज में नरमी दर आई। अपनी जगह से उठकर वो उसके करीब गया, उसे अपने सीने से लगा लिया। I am sorry, मुझे अकेला नहीं जाना चाहिए। उसके भीगे लहजे में माजरत की। तुम्हें अंदाज़ा नहीं है माहिम, अगर आज कुछ हो जाता तो मैं खुद को कभी माफ़ ना कर पाता। सारी ज़िंदगी खुद को इस चीज़ का कसूरवार ठहराता रहता कि मैं तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सका। उसने मज़ीद सादी से उसे अपने हिसाब में ले लिया, जबकि उसकी इतनी सख्त गिरफ्त में माहिम को अपना सांस रुकता हुआ महसूस हो रहा था और ऐसा लग रहा था कि कोई हड्डी टूट जाएगी। साहिर, मुझे दर्द हो रहा है। उसके कहने पर साहिर ने अपनी गिरफ्त थोड़ी ढीली की। आज के बाद ऐसी हरकत मत करना माहिम, लेकिन आपने मुझ पर हाथ उठाया था जिसका मुझे कोई अफसोस नहीं है, और अगर दोबारा इस तरह की कोई हरकत की दो एक की बजाय दो थप्पड़ लगाऊंगा। उसके कहने पर माहिम ने उसे शिकवा उसे दूर करके शिकवा की नज़रों से उसको देखा, जिस पर साहिर ने हल्की मुस्कुराहट के साथ ही उसे वापस अपने सीने से लगा लिया। अच्छा, I am sorry, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। साहिर ने मुस्कुराते हुए उसका गाल सहलाया और नरमी से उसके गाल पर अपने लब रख दिए। मुझे भूख लग रही है। मेरी भूख उड़ाकर कह रही हो कि तुम्हें भूख लग रही है। साहिर ने अपने लब उसके दूसरे गाल पर रखे और नरमी से उसके चेहरे के एक एक नक्श को अपने लबों से छूने लगा। जब अपना चेहरा मोड़कर माहिम ने छींक मारी। अच्छू, हो गई ना तबीयत खराब? कुछ नहीं हुआ। अच्छू, अभी वो कुछ कह रही थी जब उसे दूसरी तरफ छींक आई। और मैं तुम्हारे लिए खाना मंगवाता हूँ, उसके बाद मेडिसिन खा लेना। वो अपनी जगह से उठने लगा जब माहिम बिना कुछ किए उसके सीने से लग गई और सुकून से आंखें मूंद दी। उसकी इस हरकत पर साहिर ने मुस्कुराते हुए उसकी कमर से लाई और उसे ऐसा करने से माहिम को ढेरों सुकून खुद में उतरता हुआ महसूस हो रहा था। ऐसा लग रहा था कि उसके लिए सबसे महफूज मुकाम सिर्फ साहिर की बाहें हैं, जिनमें इस वक्त उसे बेहद सुकून मिल रहा था।
इतनी देर से कमरे में बैठे बैठे वो अच्छी खासी बोर हो चुकी थी और कुछ कमरे में रहने की वजह से माहिर था। उसने बाहर निकलकर मुलाजमा से माहिर का पूछा कि वो कहाँ है, तो उसने बताया कि वो सुबह ही बाहर चला गया, जिस पर उसने सुकून का सांस लिया और खुद को डपटा। फजूल में ही कमरे में बंद बैठी थी, जिसकी वजह से बैठी थी वो तो यहाँ था ही नहीं। नज़रें दुरा कर वो घर का जायज़ा ले रही थी, जब नज़र ग्लास वाल से देखते बाहर के मंजर पर पड़ी, जहाँ पर बारिश हो रही थी। पहले हल्की हल्की, लेकिन फिर एकदम से ही तेज़ बरसना शुरू हो चुकी थी। उसके चेहरे पर बच्चों जैसी खुशी आई। भागती हुई वो बाहर लॉन की तरफ गई और तेज़ बरसती बारिश में मुकम्मल भीग गई। गाड़ी उसने बाहर ही खड़ी कर दी थी। आज का सारा दिन उसका इंतहाई बुरा गुजरा था और मज़ीद मूड ख़राब इस बारिश ने कर दिया था। बिगड़े मूड के साथ ही वो घर में दाखिल हुआ, लेकिन लॉन में खड़े वजूद पर नज़र पड़ते उसका सारा बुरा मूड एक पल में ठीक हो गया। उसे खुद भी पता नहीं चला कि बारिश में भीगती हुई ईज़ा को देखकर कब उसके लब मुस्कुरा उठे। ईज़ा का भीगा सरापा उसके दिल में हलचल मचा रहा था। मर्द था, जज्बात रखता था, आहर कब तक खुद को रोकता, मजबूत कदम उठाता उसकी जाना बढ़ा। जो बारिश उसे थोड़ी देर पहले बुरी लग रही थी, अब उसी में खड़ा भीग रहा था। उसे ईज़ा का हाथ पकड़कर उसका रूह अपनी जाना मोड़कर उसे अपने करीब किया, जो उसके ऐसा करते ही उसके चौड़े सीने से टकराई। माहिर बहकी बहकी नज़र से उसके चेहरे को देख रहा था और नज़रें ईज़ा के भीगे लबों पर पड़ते ही उसे अपना आप किसी प्यासे की मानंद लग रहा था। अगर कोई इंसान गलती करे तो हमें उसे एक मौका तो देना चाहिए ना, तुम भी कोशिश करके देखो। वह भागना चाहती थी, लेकिन आयरा की बात जहन में आते ही उसने भागने का इरादा तर्क कर दिया। माहिर ने उसकी थोड़ी पर हाथ रखकर उसका चेहरा ऊपर किया, उसके भीगे लबों पर नरमी से झुक गया। कतरा कतरा उसकी सांसों को खुद में उतारता मदहोश होता जा रहा था, जबकि उसकी इतनी कुर्बत पर ईज़ा ने खौफ से अपने दुपट्टे को मजबूती से हाथों की गिरफ्त में पकड़ लिया। माहिर साहब प्लीज़ छोड़े मुझे, आ, आपको अल्लाह का वास्ता, प्लीज़ छोड़े। माहिर की हैवानियत याद आती उसने एक उसके सीने पर हाथ रखकर उसे खुद से दूर किया। अंदाज दिक्कत देने वाला था और माहिर जो मदहोशी के आलम में उस पर झुका हुआ था, उसकी इस हरकत से होश की दुनिया में लौटा। नजरें ईज़ा के चेहरे पर गई, जहां इस वक्त उसे बरसती बारिश में ईज़ा के चेहरे पर सिर्फ एक ही किस्म का तासुर दिख रहा था, खौफ का। ईज़ा। माहिर उसके करीब जाने लगा। जब उसे अपने करीब आता हुआ देखकर उसने अपने कदम पीछे के जानिब किए और वहां से भागे। माहिर ने थके हुए अंदाज में माथे पर आई हुई भीगी लुटियों को पीछे किया और गहरा सांस लेकर अंदर चला गया। जब से वो होटल से वापस आई थी तब से उसने एक बार भी बाहर जाने की जिद नहीं की थी। क्या हुआ माहिम, बाहर घूमने नहीं जाना है? उसके कहने पर माहिम ने घूर कर उसको देखा। मेरा मजाक उड़ाने की ज़रूरत नहीं है साहिब, मुझे आपने इजाज़त दी थी बाहर जाने की। बकवास करता हूँ मैं, आइंदा मेरी कोई बात मानने की ज़रूरत नहीं है। मतलब कोई भी नहीं, उसकी हल्की आवाज़ में कहा, जिसे सुनकर साहिर मुस्कुरा उठा। जानता था उसकी बात का मतलब किस तरफ है। मेरी बात तुम वैसे भी नहीं मानती हो। ऐसे मत कहें, मैं आपकी हर बात तो मानती हूँ। अच्छा फिर इधर आओ। उसके कहने पर माहिम अपनी जगह से उठकर उसके करीब जाकर खड़ी हो गई।
मेरी गोद में बैठो। उसकी बात सुनते ही माहिम की आंखें पूरी फैली। उल्टे कदमों वो वापस जाने लगे जब उसके हाथ पकड़ कर साहिर ने उसे अपनी गोद में उठा लिया। क्या हुआ? मान ली मेरी बात? उसका अंदाज जताने वाला था। हाँ तो कोई और बात कहना, मैं मान लूँगी। मुझे लिप किस करो। उसके अलावा कुछ और कहे तो गाल पर ही कर दो। किसके अलावा कुछ भी कहे मैं कर लूँगी। मुझे खाना खिलाओ। उसकी बात सुनकर माहिम ने जल्दी से अपना सर हिलाया, लेकिन उसकी अगली बात सुनते ही जल्दी से उस गोद से उठे, अपने लबों से खिलाना। छी, गंदे, फिर गंदी बातें शुरू कर दी। उसके चेहरे के एक्सप्रेशन देखकर कमरे में सहर का जानदार कहकहा गूंजा। उसे पढ़ना था, अपनी यूनिवर्सिटी कंप्लीट करनी थी, लेकिन यूनिवर्सिटी जाने का वो सोचना भी नहीं चाहती थी। जो कुछ उसके साथ हुआ था वो बात पूरी यूनी में फैल चुकी थी और वहाँ पर जाने के बारे में वो अब सोच भी नहीं सकती थी। लेकिन उसे अपनी पढ़ाई मुकम्मल करनी थी, अपने लिए ना सही अपने बाबा जाने के लिए। ये उनकी ख्वाहिश थी कि वो पढ़ लिख कर अच्छी सी जॉब करे। जॉब का तो पता नहीं था, लेकिन वो पढ़ लिख तो सकती थी ना। माहिर से ये बात वो कह नहीं सकती थी, इसलिए उसने आयरा से ये बात कह दी, जिस पर उसने यही कहा था कि वो माहिर से बात करेगी, जिसके बाद मुतमिन होकर अब वो अपना खाना खा रहे थे। डाइनिंग टेबल पर बैठी वो कभी प्लेट में चम्मच घुमाती तो कभी अपने चम्मच में चावल भरकर खा लेती। वहाँ पर खड़ी मुलाजमा गौर से इस लड़की को देख रही थी जो इस वक्त उसे खाते हुए किसी बच्चे से कम नहीं लग रही थी। उससे हैरत हो रही थी कि माहिर शाह को ऐसी लड़की मिल कहाँ से गई। माहिर किचन में दाखिल हुआ और मुलाजमा को जाने का इशारा करके जाकर ईज़ा के सामने खड़ा हो गया। उसे देखते ही ईज़ा के लबों तक जाता हुआ हाथ हवा में रुक गया। प्लेट में चम्मच रखकर वो वहाँ से जाने लगी जब माहिर ने उसका हाथ पकड़कर उसे ज़बरदस्ती वापस उसी जगह पर बिठा दिया। बस कुछ बात बतानी थी। उसके कहने पर ईज़ा ने सवालिया नजर से उसे देखा। तुम्हारा एडमिशन करवा दिया, तुम अपनी पढ़ाई वहीं से कंटिन्यूस करोगी जहाँ से छोड़ दी। कल से तुम यूनि ज्वाइन कर लेना। तुम्हारा सारा सामान मंगवा कर कमरे में रख चुका हूँ। मैं इस यूनिवर्सिटी में नहीं जाऊँगी। मैं तुम्हारी यूनि चेंज करवा चुका हूँ। इस यूनिवर्सिटी में वो ना तो अब वो खुद जाना चाहता था और ना ही उसे बेचना चाहता था, इसलिए उसने इज़ा का एडमिशन दूसरी यूनि में करवा दिया था और साथ ही उसे अब खुद भी वहीं पर जॉब करने थे। उसके जॉब करने का मकसद सिर्फ इज़ा थी, वो उसे अकेले वहाँ इस हालत में नहीं जाने दे सकता था। अगर इज़ा का एडमिशन करवाया तो वो भी सिर्फ इस वजह से क्योंकि उसे आयरा ने इस ख्वाहिश का इजहार किया था। जिस यूनि में माहिर ने उसका एडमिशन करवाया था वो साहिर के दोस्त के वालिद की थी, इसलिए उसे ज़्यादा मसला पेश नहीं आया था। वो जानता था कि उसके यहाँ होने से वो ठीक से खा नहीं पाएगी, इसलिए उससे बात करके वो जाने लगा जब उसे इज़ा की नरम आवाज़ सुनाई दी। आप भी खा लें। जानती थी उसने भी अभी तक नहीं खाया और तब तक नहीं खाने वाला था जब तक इज़ा अपना खाना फिनिश ना कर लेती। उसके कहने पर माहिर के लब बेसाख्ता मुस्कुरा उठे। गहरा सांस लेकर वो वहीं पर बैठ गया, जिसके बाद इज़ा अपना खाना खाने लगी। वो उसे वो उसे दिखा देने पर शर्मिंदा थी। अपनी हरकत का उसे अफसोस था, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। माहिर अगर उसके करीब आया था तो इस वजह से क्योंकि उसने किसी तरह की कोई भी मज़ाहमत ना की थी। अगर वो ऐसा करती तो वो कभी भी उसकी इस तरह की हरकत नहीं करता।
आलम के कमरे में दाखिल होती उसने चंद एक मजीद बात करके वो रुक दिया था। जिस किससे बात हो रही थी? दोबारा कमरे में चक्कर लगा कर गया था और तुम थी जो फ़ोन की जान ही नहीं छोड़ी थी। ईज़ा थी, बहुत खुश लग रही थी। माशाल्लाह से माहिर ने उसका एडमिशन करवाया है ना, तो बस वही बता रही थी। उसकी बात सुनकर आलम ने अपना सर हिलाया और जाकर उसके सामने बैठ गया। मैंने क्या कहा था आलम, जब वो दोनों अकेले होंगे ना तो सब ठीक हो जाएगा। तो सब ठीक हो क्या? अभी नहीं हुआ, लेकिन इंशाल्लाह बहुत जल्द हो जाएगा। मेरी प्यारी बीबी, हर किसी की परवाह है तुम्हें सिवाय अपने शोहर के। उसका हाथ खींचकर आलम ने उसे अपने ऊपर गिराया। मुझे अपने शोहर की परवाह है नहीं है, है कैसे दिखाऊं? मुझे प्यार करके। उसके चेहरे पर शरारती मुस्कान थी जिसको देखकर आयरा ने उसके डिम्पल पर अपने लब रख दिए। और अगर और करो और तब तक करो जब तक मैं ये नहीं जान जाता कि मेरी बीवी को वाकई मेरी परवाह है। तोबा है आलम, बिगड़ जाएं। आलम ने उसका जुमला मुकम्मल किया जिस पर अपना सर नफ़ी में हिलाकर उठने लगी जब उसे बेड पर लटाकर आलम उसके ऊपर झुक गया। मुझे प्यार ठीक से नहीं किया तुमने, जिससे मैं समझ गया हूँ कि तुम्हें मेरी परवाह नहीं है। अगर प्यार करने से ये बात पता चलती है तो फिर इसी हिसाब से तो आपको मेरी बहुत परवाह है। वो तो है। अच्छा तो प्लीज़ अपनी ये अच्छा तो प्लीज़ अपनी ये परवाह थोड़ी काम कर लीजिए। उसके कहने पर आलम ने हफ्की से उसे देखा। तुम्हें मेरे प्यार की कदर नहीं है आयरा, कदर कर लो, उससे पहले देर हो जाए, बाद में याद। आयरा ने उसके लबों पर हाथ रखकर उसका जुमला अधूरा रहने दिया और नाराज़गी के उसके सीने पर मुक्का मारा। मैं जा रही हूँ, छोड़े मुझे। ऐसे कैसे जा रही हो? तुमने तो मुझे प्यार नहीं दिया ना, मुझे तो प्यार देने दो। आलम ने गहरी नज़र उसके चेहरे पर डाली, उसके लबों पर झुक गया। मेरा ख्याल है ये बच्चों वाली हरकत है नूर। उस सीरम उसमें कोई बच्चों वाली हरकत नहीं है। मेरे ख्याल से यहाँ पर आया हर कपल ये काम करता है। इस वक्त वो दोनों लव लोग ब्रिज पर मौजूद थे, जहाँ पर नूर उसके साथ ही लॉक पिलर में लगाने की ज़िद कर रही थी, जिस पर उसका और सीरम का नाम लिखा हुआ था। जहाँ पर इस तरह के और भी कपल्स मौजूद थे जो अपना नाम इस लॉक पर लिख कर एक साथ इसमें चाबी डालकर उसे पिलर में लगा रहे थे, लेकिन उस सीरम को ये चीज़ बिल्कुल बच्चों वाली लग रही थी। हर कपल करता है, उसका मतलब ये थोड़ी है कि हम भी करें। प्लीज़ लगाएं ना मेरे साथ। उसकी ज़िद करने पर उस सीरम ने गहरा सांस लिया और उसके साथ मिलकर इस लॉक को पिलर पर बांध दिया, जिसके बाद नूर ने जिसके बाद नूर ने उस चाबी की लॉक की चाबी को पानी में फेंक दिया। ब्रिज पर लॉक लगाने का जो सिलसिला है वो 2008 में शुरू हुआ था। लोग वहाँ पर बनी रेलिंग पर लॉक लगाते थे, जो 2014 तक इस ब्रिज की ग्रिल पर इतने लॉक हो चुके थे कि उसका एक पार्ट कोलैप्स हो गया था, जिसके बाद इस ग्रिल के सारे ताले हटाकर वहाँ पर ग्लास रेलिंग लगा दी थी। अब ये लोग ये काम वहाँ पर बने पिलर पर करते थे, यानी लॉक लगाना जिस वक्त नूर भी ज़बरदस्ती उस रम के साथ मिलकर करते थे।
ज़रूरी काम से वो घर से बाहर गया था और आने में काफ़ी देर हो चुकी थी। मुलाजमा उसे बता चुकी थी कि ईज़ा ने रात का खाना खा लिया है, इसलिए वह मुतमईन था, वरना बाहर जाते हुए भी उसकी फ़िक्र लगी रहती। घर में दाल होते ही उसने वहाँ पर मौजूद मुलाजमा को सर्वेंट क्वार्टर में भेज दिया। ईज़ा के अकेले होने की वजह से वो अभी तक यहीं पर मौजूद थी। उसका इरादा अब सीधा अपने कमरे में जाने का था, जब उसकी नज़र लॉन्च में सोती हुई ईज़ा पर पड़ी। टीवी चल रहा था और ईज़ा सोफे पर खुद भी सिमटी सो रहे थे। माहिर ने आगे बढ़कर टीवी ऑफ किया, उसके तरफ पड़ा और इरादा उसे कमरे में लेकर जाने का था ताकि वो आराम से सो सके, लेकिन नज़रें उसके मासूम चेहरे पर उलझ सी गई थी। आज ईज़ा उससे डरी नहीं थी, बल्कि उसने उसके साथ बैठकर खाना खाया था और ये बात माहिर के लिए बहुत ही अहमियत रखती थी। हाथ बढ़ाकर उसने ईज़ा के नरम लबों को छुआ और बेखुद होता हुआ अगले ही लम्हे उसके लबों पर झुक गया। अपने ऊपर झुकाव महसूस करके उसकी आंख खुली जब पहली नज़र खुद पर झुके हुए माहिर पर गई। चंद लम्हे उसे समझने लगे और फिर से उसने वही हरकत की, उसके सीने पर हाथ डालकर उसे खुद से दूर किया। उसके खुद से दूर करने पर माहिर ने तकलीफ से उसे देखा और अब उसे दूर नहीं रह सकता था और ना ही रहना चाहता था। ईज़ा बात सुनो, उसने कुछ कहना चाहा, लेकिन बिना उसकी बात सुने ईज़ा वहां से उठकर जाने लगी। माहिर ने उसका दुपट्टा अपने हाथ में लेकर उसे रोकना चाहा, लेकिन अपना दुपट्टा वहीं फेंकती वो कमरे की तरफ भाग गई। माहिर ने गहरा सांस लिया और कमरे के जन्म चला गया। आज वो इस खौफ को ख़त्म कर देना चाहता था जो ईज़ा को उससे था। मुर्तसिम, मैं क्या सोच रही थी? कमरे में दाखिल होते ही वो बेड पर उसके करीब आकर बैठी और जिस लैपटॉप पर वो काम कर रहा था उसे बंद कर साइड पर रख दिया। बंद करो उसे, हर वक्त काम ही करते रहती हो। उसके लैपटॉप बंद करने पर वो पूरी तरह उसकी तरफ मुतवज्जह हुआ। क्या सोच रही थी? तुम्हें मुझसे पहले नज़र में मोहब्बत होगी तो तुमने मुझ में क्या देखा था? मतलब तुम्हें मुझ में क्या अच्छा लगा? कुछ भी नहीं, आंधा हो गया था। उसके कहने पर प्रीचा ने मुंह बिगाड़ उसको देखा। वो मुर्तसिम से इस जवाब की उम्मीद हरगिज़ नहीं रखते थे। तुम बिल्कुल भी अच्छे नहीं हो, हफ्की से कहती वो वहां से जाने लगी जब मुर्तसिम ने उसका हाथ पकड़ कर उसे अपने करीब किया, जिस पर प्रीशा ने अपने चेहरे का रुख मोड़ लिया। मजाक आ रहा था, सच बताऊं तो मुझे खुद भी नहीं पता। मैंने बस तुम्हारी आवाज़ सुनी, तुम्हें देखा और जैसे तुम्हारे अंदर एक अलग सी कशिश महसूस की और फिर मैं तुम्हारी तरफ खींचा चला गया और फिर तुम मेरा इश्क, मेरी महरम बन गई, मेरी रूह रूह महरम बन गई। बोलते बोलते वो अचानक से हंसा जैसे कुछ याद आ गया। और क्या नाम बताया था तुमने अपना? उम्मे कुलसूम। उसके कहने पर बैक वक्त इन दोनों का कहकहा कमरे में गूंजा। उसने कमरे में दाखिल होकर दरवाज़ा बंद करना चाहा, लेकिन माहिर उसकी ये कोशिश नाकाम बनाते हुए कमरे में आ चुका था। ईज़ा यार बस करो, कब तक डरती रहोगी मुझसे? तुम भी जानती हो और मैं भी कि मैंने जो भी किया तुम्हारे साथ किया था वो गलती से हुआ था। मैं उस वक्त होश में नहीं था। अब तो होश में है ना, तो फिर आप मेरे करीब क्यों आ रहे हैं? उसके कहने पर माहिर उसके करीब हुआ, क्योंकि एक मर्द हूँ, जज्बात रखता हूँ, कब तक खुद पर जब्त करता रहूँगा। तुम्हें देखता हूँ तो तुम्हारी तलब महसूस होती है मुझे, प्लीज़ जाएं। उसने अपना रुख मोड़ लिया। इस वक्त वो माहिर के सामने बगैर दुपट्टे के खड़ी थी, जिस वजह से उसे माहिर के सामने खड़े होना बेहद अजीब लग रहा था।
मैं मुंतज़िर हूँ तो बस तुम्हारी इजाज़त का। माहिर उसके पीछे उसके बेहद नज़दीक जाकर खड़ा हुआ। अगर मैं इजाज़त नहीं दूँ तो आप मेरे करीब नहीं आएंगे? नहीं, सारी ज़िंदगी तुम्हारी इजाज़त का मुंतज़िर रहूँगा। तो फिर प्लीज़ जाएं यहाँ से। चला जाता हूँ और तब तक तुम्हारे करीब नहीं आऊँगा जब तक तुम खुद मुझे इजाज़त ना दोगे। लेकिन प्लीज़ मुझसे डरना तो छोड़ो। तुम्हारा मुझसे डरना मुझे तकलीफ़ देता है ईज़ा। उसका हाथ पकड़कर माहिर ने उसका रुख अपनी जानिब किया। ईज़ा ने नज़र उठाकर उसको देखा और माहिर की भीगी आंखें देखकर वो अपनी जगह हैरान रह गई। एक बार मौका तो दो, तुम्हारे सारे दर्द, सारी तकलीफ़ें अपने अंदर ले लूँगा, तुम्हारे बिखरे वजूद को खुद में समेट लूँगा। बस एक मौका तो दो अपने रूह का साथी बनने का। अपने महरम बना चुकी हो तो अपना रूह महरम भी बना लो। उसका चेहरा अपने हाथों के प्याले में लिए वो नम आवाज़ में कह रहा था, मुझे आपसे डर लगता है। मैं तुम्हारा सारा डर दूर कर दूंगा। आप मेरे करीब आती हैं तो मुझे उस रात का हर लम्हा याद आता है। एक बार मुझे खुद को छूने की इजाज़त दे दो, मुझे महसूस करो, मैं खौफनाक रात तुम्हारे ज़हन से निकाल दूंगा। माहिर ने उसके सर के पीछे हाथ रखकर अपनी पेशानी उसकी पेशानी से टकरा कर अपनी आंखें मूंद दी। माहिर सर, आप प्लीज़ जाएं यहाँ से। प्लीज़ इज़ा, प्लीज़ प्लीज़। उसके अंदाज में इल्तिजा थी। ऐसा लग रहा था जैसे इस वक्त उसे इज़ा की कितनी ज़रूरत थी। वो ये या शायद वो उस सब से थक चुका था, सुकून चाहता था। ईज़ा ने धड़कते दिल के साथ एक नज़र उठाकर उसको देखा और अपनी आंखें बंद कर ली। माहिर ने उसकी बंद आंखों पर अपने लब रखे और इंतहाई नरमी से उसके नरम लबों को अपनी कैद में ले लिया। ईज़ा ने खौफ के मारे मजबूती से उसकी शर्ट को अपनी मुट्ठियों में भींच लिया। उसके लबों को आज़ाद करके माहिर उसके नाजुक गर्दन पर झुककर अपना प्यार भरा लम्स छोड़ने लगा, जबकि उसे अपने इतने करीब देखकर ईज़ा सख्ती से अपनी आंखें मीच कर खड़ी थी। उसका दिल तेज़ तेज़ धड़क रहा था। माहिर ने उसके गर्दन से चेहरा निकाल कर उसका मासूम चेहरे को देखा और उसका नाजुक वजूद अपनी बाहों में उठा लिया, जिस पर ईज़ा ने अपना चेहरा उसके सीने में छुपा लिया। उसकी इस हरकत पर माहिर के लब मुस्कुरा उठे। डर भी उससे रही थी और छुप और छुप भी उसी में रहा था। उसका वजूद बेड पर लटाकर माहिर पर झुककर प्यार भरी निगाह से उसके चेहरे को देखने लगा। इजाज़त है? उसके कहने पर ईज़ा ने अपनी आंखें खोली, लेकिन उसकी नज़रें झुकी हुई थी। अगर मैं ना दूं तो आप पीछे हट जाएंगे? हाँ, मैं पीछे हट जाऊंगा। उसके कहने पर ईज़ा ने चंद लम्हों बाद अपनी बाहें उसकी गर्दन पर डाली और उसके सीने से लग गई। उसकी इस हरकत से माहिर को एक सुकून सा खुद में उतरता हुआ महसूस हुआ। उसे खुद में कैद किए वो उस पर झुकता चला गया। उसके छूने के अंदाज में इतनी नरमी थी जैसे वो किसी गुड़िया को छू रहा हो। ईज़ा का नाजुक वजूद खुद में समेट कर वो उसकी हर तकलीफ, हर दर्द ख़त्म कर देना चाहता था। उसका सारा डर, सारा खौफ मिटा देना चाहता था। ज़रियाम, ज़रियाम। उसे सोए हुए वो ज़रियाम को बाजू हिलाया, जिस पर पहले तो उसने गायब दिमागी से हूँ कहा, लेकिन जब पता चला कि बाजू हिलाने वाली huraib है तो झटके से उठकर बैठा। क्या हुआ है? कहीं दर्द हो रहा है? बड़ी मामा को बुलाऊं? उठते ही वो फिक्रमंदी से कभी huraib का चेहरा पकड़ कर देखने लगता तो कभी अपना हाथ उसके पेट पर रखकर न जाने क्या चेक करता। कुछ नहीं हुआ है। तो फिर उठाया क्यों? पेट में गुदगुदी हो रही है। तो मैं बड़ी मामा से पूछ कर आता हूँ। परेशानी से उठकर जाने लगा जब huraib ने उसका हाथ पकड़ लिया। कुछ नहीं हुआ है।
तुम्हारे पेट में दर्द हो रहा है ना? दर्द नहीं हो रहा, गुदगुदी हो रही है। तो ये कैसे ठीक होगी? मेरा पेट सहलाओ। उसने अजीब फरमाइश पर ज़रियाम ने मुस्कुराकर अपना सर झटका और उसे अपने हसाब में लेकर उसका पेट सहलाने लगा। आजकल तुम कुछ ज़्यादा ही अजीब बिहेव कर रही हो huraib। मैं अपने नहरे उठवा रही हूँ, क्योंकि जब ये बच्चा आ जाएगा ना तब तो तुम मेरे नहरे उठाओगे नहीं। ये तुमसे किसने कह दिया? मतलब उठाओगे? उसने ज़रियाम की तरफ देखा। चुप, जब बिल्कुल जब तुम मेरी मोहब्बत मेरे लिए बिल्कुल जब तो मेरी मोहब्बत तुम्हारे लिए मज़ीद बढ़ जाएगी। इतनी तकलीफ़ों से गुजर कर तुम मुझे अपना कीमती तोहफ़ा देने जा रही हो, मैं कैसे तुम्हारी कदर ना करूं? तुम्हारी सोच अलग है, हर कोई ऐसा नहीं सोचता ज़रियाम। उसने ज़रियाम के सीने पर उंगलियां फेरते हुए कहा जैसे किसी का नाम लिख रही हो, और ज़रियाम महसूस पर कर चुका था कि उसका नाम लिख रही थी। जब से ज़रियाम ने उसे अपना नाम लिखना सिखाया था वह रोज़ रात को किसी किताब की तरह उसके सीने पर उसका और अपना नाम लिखते थे। लेकिन ज़रियाम शाह ऐसा ही सोचता था किसी के आने से मेरी ज़िंदगी में तुम्हारी वैल्यू कम नहीं हो जाएगी, तुम मेरे लिए कीमती हो और हमेशा रहोगे। उसने huraib की सफ़ेद बेदाग पेशानी पर अपने लब रखे उसे मज़ीद सख्ती से खुद में कैद कर लिया। पापा, मैंने एक फ़ैसला किया है। धड़म से दरवाज़ा खोलकर वह कमरे में दाखिल हुआ और वसी जो कि किताब पढ़ने में मसरूफ़ था उसके इस तरह आने पर घबरा कर उसकी तरफ देखने लगा। क्या हुआ है इहाब? मैं शादी करना चाहता हूँ। वसी जो इतना सीरियस होकर उसकी बात सुन रहा था उसकी बात सुनते ही वापस अपनी किताब पढ़ने लगा जैसे इहाब उसको कोई फजूल बात कह दी हो। अरे कुछ तो रिएक्ट करें, मजाक का मूड नहीं है। मैं मजाक नहीं कर रहा, सच में मुझे शादी करनी है। हाय वो लड़की, उसकी अदा, बस ये दिल मेरे दिल में वो लड़की उतर चुकी है। उसने किसी आशिक के अंदाज में अपने दिल पर हाथ रखा। अब मेरे सामने फिर ये एक्टिंग की ना तो महीने का खर्चा बंद कर दूंगा। आप तो मजाक, आपको मजाक लग रहा है, मैं सच में उसे पसंद करने लगा हूँ। कौन है वो? इहाब का अंदाज देखा उसे बाद वो भी थोड़ा सीरियस होकर उसकी तरफ मुतवज्जह हुआ। मिशाल, आरिफ मुतसिम अंकल के दोस्त की बेटी जिसने तुम्हारे पेट पर लात मार दी। बस ये कहने पर उसने मुंह बनाकर उसको देखा, याद करने के लिए क्या बस यही एक तारुफ मिला था? हाँ वही। सच में उसे पसंद करते हो? हाँ। इहाब पहले अपने आप को उस लायक बनाकर वो तुम्हारे बारे में ये फैसला कर सके। अरे इतना नालायक तो हूँ मैं। अरे इतना लायक तो हूँ मैं। घर में सबसे छोटे हो तुम, जब सबकी शादी हो जाएगी तब तुम्हारे बारे में भी सोच लेंगे। सबकी तो हो गई है, सबकी नहीं हुई, आहान अभी रहता है तो हम में ज़्यादा फ़र्क तो नहीं है। हाँ बस एक साल का है, लेकिन फ़र्क तो है ना। तो ये सब आपकी गलती है ना, मुझे देर से क्यों लाए ज़मीन में? आहान से पहले नहीं ला सकते थे। उसके कहने पर वसीम ने गुस्से से उसे घूरा, जिसको देखकर वो उठकर वहाँ से चला गया। वसी अपना फैसला सुना चुका था, जब उसे इहाब इस लायक लगेगा तो उसकी शादी करने में देर नहीं लगाएगा, लेकिन अब भी उसका ऐसा कुछ करने का इरादा नहीं था। वसीम अंकल से भी कुछ सीख लें पापा। शामिर का निकाह इसलिए करवाया ताकि वो किसी लायक बन सके, और मेरा बाप इसलिए नहीं करवाया ताकि मैं पहले किसी लायक बन जाऊं। मुंह बनाता हुआ खुद से बड़बड़ाते हुए अपने कमरे में चला गया।